दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का वापस से एक नए वीडियो में। आज के वीडियो में कुछ नए अपडेट आए हैं उद्योग विभाग की तरफ से, उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। कुछ ऐसी गलतियां जो आप करते हैं तो आपको लेने के देने पड़ सकते हैं। अगर आपको udyami योजना का लाभ लेना है और गलत इंफॉर्मेशन कुछ आपने दिया है और वो बाद में पता चलता है तो आपका जो लोन है वो रिकवरी भी हो सकता है और आप पे एफआईआर भी होगा, आपको लेने के देने पड़ सकते हैं। आप जो उद्योग लगाने के लिए आप दिए हैं, गलत इन्फॉर्मेशन दिए हैं, उस वो चीज़ें अगर जांच में पाई जाती है तो फिर आपको उसका दंड भोगना पड़ेगा। आपसे लोन की पैसे की रकम वसूली वसूली भी की जा सकती है। पूरा डिटेल इसके बारे में बात करेंगे और डेट, कुछ डेट इसमें बढ़ाए गए हैं जो अपलोड करने के लिए, डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए जो डेट दिया गया था वो डेट बढ़ाए गए हैं, उसके बारे में पूरा डिटेल बात करेंगे। जो जो नए नए अपडेट आए हैं उद्योग विभाग की तरफ से udyami योजना में, उसके बारे में पूरा डिटेल हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले जो हमने बताया कि भाई जो गलत इंफॉर्मेशन आप दिए होंगे वो एक बार दिखाएं, थोड़ा सा स्क्रीन पर दिखाएं मनीष जी। इधर एक घोषणा पत्र आपको अपलोड करने हैं जिसमें साफ साफ ये चीजें आपको बतानी होगी। आपको पहले तो कैटेगरी अपना बताना होगा और सबसे बड़े यहाँ पे मैं दिखाना चाहूंगा हाईलाइट करके, इस पे आपको दिखाना होगा कि आप किसी ऐसे कंट्रेक्चुअल या सरकारी नौकरी में नहीं हैं जिनका वेतनमान पंद्रह हज़ार से अधिक है। अगर इस तरह का कोई जॉब वगैरह कर रहे हैं और आपने अप्लाई किया है तो फिर आप इसका लाभ नहीं ले सकते। आपको ये खुद घोषणा पत्र आप इसको लिख के देना होगा सिग्नेचर करके कि भाई मैं ऐसे किसी जॉब में नहीं हूँ। उसके साथ साथ आपको ये भी देना होगा कि मेरे द्वारा पूर्व में उद्योग विभाग से संबंधित योजना का लाभ प्राप्त नहीं किया गया है। मतलब आप पीएमईजीपी या मुद्रा लोन या एसआईपीबी या स्टार्टअप या औद्योगिक नवप्रवर्तन योजना, इस तरह का कोई आप पहले से लाभ नहीं ले रहे हैं। मुझे किसी भी सक्षम न्यायालय द्वारा दिवालिया या पागलपन घोषित नहीं किया गया है। ये चीज़ें तो आम बात हो गई। मुझे किसी भी सक्षम न्यायालय द्वारा छः माह या उससे अधिक के कारावास की सजा नहीं सुनाया गया है। छः माह से अधिक अगर जेल की सजा सुनाया गया है या जेल की सजा काट चुके हैं तो ये चीज़ें आप इसका लाभ नहीं ले सकते। और मैं निर्वाचित जनप्रतिनिधि नहीं हूं। अगर आप एमपी, एमएलए, मुखिया, बीडीसी या कुछ भी आप निर्वाचित जनप्रतिनिधि हैं तो इसका लाभ नहीं ले सकते। कोई डीलर जो आप जन वितरण प्रणाली का डीलर को आप नहीं होने चाहिए। मैं चयनित जिला के अलावा अन्य किसी, आप जिस जिले के लिए चयनित किए गए हैं उस जिले से बाहर उद्योग नहीं लगाएंगे। मेरे द्वारा इस योजना का लाभ लेकर विभाग द्वारा सुझाए गए ये व्यापार या बिजनेस के लिए राशि का उपयोग नहीं करूंगा। आ, मतलब जिस चीज़ के लिए लोन मिला है आपको वही करना है, किसी अन्य जगह पे आपको पैसे नहीं लगाने हैं। मेरे द्वारा इस योजना का लाभ लेकर नए उद्योग स्थापित किया जाएगा। बिल्कुल नया उद्योग जिसके लिए अप्लाई किए हैं आप, वो नया उद्योग आपको लगाना होगा। पहले से उद्योग जो चल रहा है उसमें आप इस पैसे का इस्तेमाल नहीं कर सकते। अगर किसी कारणवश मेरे द्वारा उद्योग की स्थापना नहीं की जाती है या फिर इस राशि का दुरुपयोग किया जाता है तो ली गई पूरी राशि को ब्याज सहित वापस करना होगा। ये कान खोलकर सुन लीजिए आप। अगर आप इस पैसे का जो लोन मिल रहा है आपको सब्सिडी के साथ साथ जो सरकार दे रही है उसका दुरुपयोग नहीं कर सकते आप। अगर दुरुपयोग कर रहे हैं तो आप इसको सूद समेत आपको लौटाना होगा इस पूरे पैसे को। और मेरे परिवार या किसी सदस्य अथवा पति पत्नी ने योजना अंतर्गत आवेदन प्राप्त, मतलब मेरे परिवार में इस मेरे अलावा कोई और लाभ नहीं ले रहा। अगर एक परिवार में दो लोग को मिला हुआ है तो वो चीज़ें बतानी होगी, एक ही लोग को लाभ लेना है, दो लोग लाभ नहीं ले सकते। और ये भी देना है कि मैं स्वयं के लिए आवेदन कर रहा हूँ, मतलब जिनके नाम से लोन पास हुआ हो वही सिग्नेचर यहाँ पे करके इसे अप्लाई करेंगे। स्वयं उद्योग उद्यम स्थापित करूंगा, मेरे नाम से किसी अन्य द्वारा उद्योग उद्यम, मतलब आपके नाम से जिनको लोन प्राप्त हुआ है उसके नाम से पहले से कोई लोन नहीं होने चाहिए। मेरे द्वारा उपरोक्त दी गई सूचना सही है और ये चीज़ें सिग्नेचर करके आपको देना होगा। और इसमें अगर कहीं पे त्रुटि पाई जाती है तो आपको पूरा सूद समेत ब्याज सहित पैसा आपको रिटर्न करना होगा और इस पैसे का आप दुरुपयोग किसी भी हाल में नहीं कर सकते। और कुछ लोग पिछली बार जो पिछली बार जो लाभ लिए हुए थे उनमें बहुत सारे लोग चालाकी कर रहे थे कि भाई उद्योग लगाए नहीं और फर्जी बिल वगैरह फर्जी रिपोर्ट वगैरह जमा कर रहे थे। उसके बारे में थोड़ा सा मनीष जी स्क्रीन पर ले आए, उद्योग विभाग के द्वारा ट्वीट किया गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। मुख्यमंत्री udyami yojana के द्वितीय किस्त हेतु कुछ लाभुकों द्वारा फर्जी बिल उपयोगिता प्रमाण पत्र आदि देने की सूचना मिली है। इसकी जांच करते हुए संबंधित लाभुक और सप्लायर पर एफआईआर और दी गई राशि वसूलने की कार्रवाई की जा रही है। सावधान रहें, राशि का सही उपयोग करें। और एक एक और अपडेट है यहाँ पे, मुख्यमंत्री udyami yojana में जो पंद्रह तक डेट, पंद्रह जनवरी तक जो डेट दिया गया था उपयोगिता प्रमाण पत्र फोटो आदि अपलोड करने के लिए, उसका डेट 31 जनवरी तक बढ़ा दिया गया है। पहली किस्त का सही उपयोग करते हुए बिल और यूसी पोर्टल पर अपलोड करें। अंतिम तिथि तक अपलोड नहीं करने पर आगे राशि आपको नहीं मिलेगी। तो 30 तक इसका 31 तक डेट हो गया है इसका, जो 15 तक आपको अपलोड करने थे डेट इसका बढ़ा दिया गया है। और कैटेगरी सी के बारे में जो इस बार जो कैटेगरी सी में चयन किए गए हैं उनके लिए अपडेट है कि भाई सेड 31 मार्च तक अलॉट कर दिए जाएंगे मात्र कैटेगरी सी के लिए। जीएसटी और करंट अकाउंट की अंतिम तिथि 28 फरवरी होगी। चिंता न करें, सेड नंबर अलॉटमेंट के बाद जीएसटी अप्लाई करें, सेड नंबर अलॉटमेंट के बाद जीएसटी अप्लाई करें। तो ये चीज़ें आप देख सकते हैं। बाकी वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये है कि भाई सारे लोग लगे हुए हैं कि बिहार आत्मनिर्भर कैसे हो, आप आत्मनिर्भर कैसे हो। जैसे पिछली बार लॉकडाउन में लोग पलायन करके बिहार के लोग आए थे, ऐसा पलायन फिर कभी बिहार में नहीं हो। और इसके लिए सरकार हर संभव मदद कर रही है। लगातार सरकार हर साल udyami yojana लेके आती है। साल में एक बार, आ, साल के हर हर लास्ट में दिसंबर में आपको udyami yojana बहुत सारे लोगों को दस दस लाख रुपए दिए जाते हैं उद्योग लगाने के लिए। अब इसमें हो क्या रहा है कि बहुत सारे फर्जी लोग इसमें शामिल हो गए हैं, बहुत सारे लोग इसमें आ गए हैं भाई जो उद्योग न लगा के सरकार का पैसा है किसी तरह हजम करना चाहते हैं। तो ऐसे लोग सावधान हो जाएं जो उनको उस पैसे को गलत इस्तेमाल करने में जो लोग भी सहयोग भी करेंगे, मतलब कहीं से फर्जी बिल लेके आते हैं या कुछ फर्जी डॉक्यूमेंट ये अपलोड करते हैं, तो जहाँ से फर्जी पेपर वगैरह उनको मिल रहा है वो भी, और जो लोग फर्जीवाड़ा में शामिल हैं, जो लोन को इधर उधर पैसे को दुरुपयोग करने में जो लोग शामिल हैं, उनको भी इसका दंड भोगना पड़ेगा, उन पर एफआईआर भी होगा, ब्याज सहित पैसे भी रिटर्न लिए जाएंगे। इसलिए ये सबसे अच्छा मौका है, इस मौके को पहचानें। सरकार आपको मदद कर रही है आपको उद्योग लगाने के लिए, आपको आत्मनिर्भर होने के लिए, तो इस मौके का लाभ उठाइए ना। इस पैसे का गलत दुरुपयोग क्यों कर रहे हैं? और इस पैसे से आप अपना फैक्ट्री लगाइए, उद्योग लगाइए, आपको रोजगार मिलेगा, आपके साथ साथ आपके मोहल्ले के, आपके शहर के लोगों को रोजगार मिलेगा, आपके आसपास के लोगों को रोजगार रोजगार मिलेगा। तब जाके अपना बिहार आत्मनिर्भर होगा और तब जाके बिहार में पलायन रुकेगा। और इसके लिए सरकार मदद कर रही है। बस इसके लिए जागरूक, आपको जागरूक होना होगा, इस बात को समझना होगा कि इतना बड़ा मौका आपको मिल रहा है और इसे आप इधर उधर ना गंवाएं। जो पैसा मिल रहा है उससे उद्योग खड़ा करें। उस पैसे को पचाने के चक्कर में इधर उधर से फर्जी बिल लेकर आएंगे या फर्जीवाड़ा करेंगे, बाद में पकड़े जाएंगे तो ब्याज सहित आपको पैसा रिटर्न करना पड़ जाएगा। तो सबसे अच्छा ये है कि आपको जिसलिए लोन मिल रहा है उसको, उसका उपयोग करें और इस मौके को, मौके का फ़ायदा उठा के आप आत्मनिर्भर हों। जो लोग भी फैक्ट्री लगा रहे हैं उनको मेरी तरफ से अग्रिम शुभकामनाएं। और ऐसे ही अपडेट रहने के लिए सरकार की योजनाओं से और नए नए business idea से जान जा, मतलब जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसे ही सूचना और ऐसे ही वीडियो मैं आपके लिए लेकर आते रहता हूं। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। और जो लोग फैक्ट्री लगा चुके हैं, लगा रहे हैं, उनको अग्रिम शुभकामनाएं। हमें भी कमेंट में बताएं कि आपको कौन सा उद्योग लगा रहे हैं, कहाँ पर लगाए हुए हैं। हम भी आएंगे और आपको दुनिया के सामने लाने की कोशिश करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।